हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही Tasty रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको आप कभी बना के एक बार रख लें तो कभी भी जब भी Tasty खाने का मन हो खा सकते हैं। और वो है साबूदाने का बहुत ही Tasty और करकरा पापड़। तो चलिए शुरू करते हैं कि हम इसको कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ 400 ग्राम के लगभग साबूदाना लिया है और उसको कायदे से अच्छे से धुल लेंगे। उसके बाद आधे घंटे के लिए भिगा कर रख देंगे। आधे या एक घंटे के लिए आप भिगा कर इसको रख सकते हैं। ये मीडियम छोटे दाने का साबूदाना है, बड़े दाने का ना लें, जो छोटे दाने का है उसी को भिगाएँ और इसको आधे घंटे के लिए भिगा के अच्छे से साफ़ करके रख दें। आप इस, ये जो आप बना रहे हैं पापड़, इसको आप व्रत में भी खा सकते हैं। साबूदाना व्रत में खाया जाता है, इसलिए आप इसको व्रत में भी खा सकते हैं या कभी भी चाय के साथ स्नैक्स के रूप में खा सकते हैं। तो इसको हम आधे घंटे के लिए भिगा के छोड़ देंगे ढक के। उसके बाद इसका पानी छान देंगे। देखिए आधे घंटे हो चुके हैं। यहाँ देखिए कितने अच्छे से साबूदाना भीग चुका है, उंगली से दब जा रहा है। इसी स्टेज तक इसको भिगा के रखना है। और देखिए एकदम भीग के अच्छे से फूल चुका है साबूदाना। अब इसका हम पापड़ बनाने, बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा जीरा लिया है, खड़ा जीरा है, साबुत जीरा लेंगे। और थोड़ा सा फूड कलर लिया है ग्रीन कलर का। अगर आपको और कोई कलर फूड में कलर में डालने चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं, या इसको स्किप करना चाहते हैं, प्लेन बनाना चाहते हैं विदाउट कलर तो भी बना सकते हैं। या मैंने सेंधा नमक लिया है क्योंकि सेंधा नमक व्रत में खाया जाता है और व्रत को ध्यान में रखते हुए मैं बना रही हूँ। तो अगर आप चाहें तो इसमें सादा नमक भी डाल सकते हैं। और एक और चीज़ है चिली फ्लेक्स, इसमें आप डाल सकते हैं अगर आपको तीखा पसंद है। मैंने यहाँ मिर्ची का कोई यूज़ नहीं किया है, एकदम सिंपल प्लेन बना रही हूँ। आप चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं अगर आपको तीखा खाना है। तो यहाँ सबसे पहले पानी एक भगोने में पानी रख दिया हमने। दो सौ, चार सौ ग्राम साबूदाना है तो हम इसमें दो ढाई लीटर के करीब पानी डालेंगे, तभी अच्छे से पक पाएगा। और जब पानी को हमने हाई फ्लेम पे चढ़ा दिया है, इसको बॉयल होने तक वेट करेंगे। देखिए पानी ऐसे इस इतनी तेज़ से बॉयल हो जाना चाहिए। ठंडा रहा तो साबूदाना चिपकने लगेगा नीचे। ये पानी अच्छे से बॉयल हो चुका है। अभी हम इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे। अगर आपको मिर्ची डालनी है, चिली फ्लेक्स डालनी है या मिर्ची पाउडर डालनी है तो आप इसी समय पे पानी में उसको मिक्स कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच नमक डाला है। नमक किसी भी पापड़ में या तली भुनी चीज़ में कम डालें, क्योंकि तलने के बाद इसमें नमक बहुत ज़्यादा पता चलने लगता है। अब देखिए इसको साबूदाने, भीगे साबूदाने को डाल देंगे और इसको चलाएंगे।
इसको ध्यान रखें कि साबूदाना चिपकता बहुत है, इसलिए इसको ऐसे ना छोड़ें। देखिए चलाते रहें, लगातार चलाते चलाते देखिए इतना पक गया है। इसके दाने कितने बढ़ गए हैं और एकदम सॉफ्ट दिख रहे हैं। लगभग पक चुके हैं इसके दाने। तो हम इसको थोड़ी देर के धीमा कर देंगे हाई फ्लो फ्लेम से, उसके बाद इसको बंद कर देंगे। ये अच्छे से पक चुका है, अब इसको बंद करेंगे और ठंडा होने देंगे। देखिए ठंडा हो के इसकी कैसे थिकनेस है इसमें। ठंडा हो जाने पे यहाँ मैंने एक पन्नी ली है, इस साफ़ पन्नी को बिछा लेंगे जहाँ भी आपको सुखाना है, छत पे या आँगन में, वहाँ साफ़ पन्नी को बिछा लेंगे। कपड़े पे आप बिल्कुल ना डालें क्योंकि इस पर चिपक जाएगा तो छूटेगा नहीं। और इसको ऐसी कलछी ले लेंगे एक, उसकी सहायता से आप इसकी जगह कटोरी भी ले सकते हैं एक छोटी, अगर आप यूज़ करना चाहें तो। और इसको एक एक कलछी डालेंगे। बहुत ही ईज़िली ये बन जाता है, इसको बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। देखिए हमने डाला है इसको और हल्का सा इसको फैला दिया है, अपने आप गोल शेप में बन गया है। ऐसे ही डालते हुए हम अपना सारा साबूदाने का पापड़ बना लेंगे। देखिए कितने अच्छे से अपने आप फैल जा रहा है। बस इसको पकाने में ध्यान रखना है कि अच्छे से पक जाए और सूखा ना रहे बहुत, तो बहुत अच्छे से फैल जाता है। देखिए ऐसे हम अपना सारा पापड़ डाल लेंगे और इसको धूप में सूखने के लिए छोड़ देंगे। ऐसे ही आप बना सकते हैं। इसको पन्नी पे ही डालें। थोड़ा हवा चल रही है तो थोड़ा पत्ते वगैरह उड़ के आ रहे हैं, इसमें पड़ गए हैं। तो देखिए दोपहर का समय है, मैंने सुबह डाला हुआ था, अब इसको पलटने लायक ये हो गया है। मैंने इसको पलट दिया है एक एक करके। उसके बाद शाम को लगभग ये ऐसे सूख जाता है। अधिक से अधिक इसमें दो दिन सूखने के लिए चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। अगर अच्छी धूप हो रही है तो दो दिन में या शाम तक भी सूख जाता है गर्मियों की धूप में। देखिए एकदम करारे हो गए हैं, कैसे टूट रहे हैं। अब हम इसको तल के आपको एक बार दिखा देते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है क्योंकि मुझे ज़्यादा नहीं बनाना है। आप इसमें ज़्यादा ऑयल डाल के तलें, बहुत अच्छे से तल निकलेगा इसमें से। तो एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही Tasty लगता है। आप व्रत में भी खा सकते हैं, कभी भी बना के रख लें, साल भर तक आराम से कभी भी बना के खाएं। कुछ खाने का मन करे तो आप तल सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। तो एक बार ट्राई करें और आपको मेरे चैनल में मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। और आप क्या मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं ये भी ज़रूर बताएं। देखिए कितने अच्छे से भुन रहे हैं, थोड़े से तेल में भी भुन जाते हैं ये। आप इनको एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें और बहुत ही इजी और सिंपल वे में बन भी जाते हैं, ज़्यादा झंझट भी नहीं होती है और थोड़े साबूदाने में बहुत सारे क्वांटिटी में पापड़ बन जाता है। देखिए मैंने भून लिया है, ये भुने हुए ऐसे लग रहे हैं। Thank you for watching, bye.